दोस्तों, हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने फर्स्ट फरवरी 2023 को जनरल बजट पेश किया। इस बजट में निर्मला सीतारमण ने सप्तऋषि का जिक्र किया, जो कि चर्चा का विषय है। उन्होंने इस नाम को देश के विकास का आधार बताया और कहा कि बजट 2023 इन्हीं सात बिंदुओं पर आधारित है। पर इन सबसे पहले पहला क्वेश्चन आता है कि सप्तऋषि कौन है और फिर वो सात बिंदु क्या है जो हमारे भारत के ग्रोथ का आधार है। आइए जानते हैं। सप्तऋषि हिंदू धर्म ग्रंथों में सात ऋषियों का वर्णन मिलता है। इन सात ऋषियों में ऋषि कश्यप, अत्रि ऋषि, भारद्वाज ऋषि, ऋषि विश्वामित्र, ऋषि गौतम, जमदग्नि ऋषि, वशिष्ठ ऋषि, ये सब शामिल है और सभी की अपनी अपनी पहचान है, लेकिन इन्हें एक साथ ही पुकारा जाता है। निर्मला सीतारमण ने अपने बजट में यही बात बोली कि हमारा जो भारत है वो ग्रोथ पर सप्तऋषि के आधार पर ही है। अब आइए जानते हैं सात बिंदु कौन से हैं बजट 2023 के सप्तऋषि पर। सबसे पहला है समावेशी विकास, इंक्लूसिव डेवलपमेंट। इंक्लूसिव डेवलपमेंट का मतलब है सबका साथ सबका विकास। किसानों, युवा, महिलाएं, दिव्यांग, आर्थिक रूप से कमजोर सभी वर्ग को वरीयता देना और उनके विकास के लिए काम करना। दूसरा है आखिरी व्यक्ति तक पहुंच, जिसको इंग्लिश में कहते हैं रीचिंग द लास्ट माइल. सरकार का फोकस देश और समाज के वंचितों और आखिर व्यक्ति तक रहेगा। वित्त मंत्री के मुताबिक जब तक देश में वंचितों का विकास नहीं होगा तब तक बिंदु समावेशी विकास की पूर्ण कल्पना नहीं की जाएगी। मतलब हर व्यक्ति तक सारी सुविधाएं पहुंचनी चाहिए, हर व्यक्ति तक फोकस किया जाना चाहिए। तीसरा बोला है बुनियादी ढांचा और निवेश, इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट। इकोनॉमी को रफ्तार देने के लिए, इसे बनाए रखने के लिए बुनियादी ढांचे में सुधार करना बहुत जरूरी है और इसके साथ साथ इन्वेस्टमेंट पर भी जोर बढ़ाना होगा। चौथा है क्षमता विकास। क्षमता विकास को इंग्लिश में कहते हैं अनलीशिंग द पोटेंशियल. वित्त मंत्री के सात बिंदुओं में चौथा क्षमता विकास देश के विकास के लिए अहम है। उन्होंने खास तौर पे युवाओं की क्षमता विस्तार पर जोर देते हुए कहा है कि अर्थव्यवस्था में तेजी के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। आइए जानते हैं पांचवा। पांचवा है हरित विकास, जिसे कहते हैं ग्रीन ग्रोथ। हरित विकास कृषि क्षेत्रों और किसानों की हालत में सुधार के लिए सप्तऋषि प्लान में ग्रीन ग्रोथ के रूप में शामिल है। किसानों को सक्षम बनाने के लिए समा-, सरकार मोटे अनाजों को बढ़ावा दे रही है। इनमें बाजरा, कोदो, सामा शामिल है और इसी के साथ श्री अन्न योजना भी शुरू होगी। छठा है यूथ, इंग्लिश में कहते हैं यूथ पावर।
वित्त मंत्री ने युवाओं को भारत की सबसे बड़ी ताकत कही है, क्योंकि एक तो डेमोग्राफिक डिविडेंट है, मतलब आज का जो युवा होगा वही भविष्य है, वैसा ही हमारा भारत होगा। तो इसके लिए 2023 में वित्त मंत्री ने प्रधानमंत्री विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना का ऐलान किया है, जो कि युवाओं को स्किल बनाएगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण व अहम है। सातवां, मोदी सरकार के सप्तऋषियों में सातवां है वित्तीय क्षेत्र यानी फाइनेंशियल सेक्टर। वित्त मंत्री ने सात बिंदुओं पर आधारित बजट 2023 के बारे में बताते हुए कहा है कि सरकार देश की आर्थिक स्थिति में सुधार करने के लिए हर संभव कदम उठाएगी। तो ये सप्त ऋषि के सात बिंदु हैं जो कि हम लोगों के आगे एग्जाम के लिए भी इम्पोर्टेंट है। और इसी के साथ साथ ये सारे पॉइंट्स आप सभी स्टूडेंट्स को अच्छे से ध्यान रखने हैं। धन्यवाद।